कहानी, खूनी रास्ता। रात का समय था। घड़ी में ग्यारह बज रहे थे और बारिश तेज हो रही थी। विनय अपने घर लौटने के लिए गाड़ी चला रहा था। रास्ता सुनसान था और बारिश के कारण चारों तरफ अंधेरा छा गया था। विनय को अजीब सी घबराहट महसूस हो रही थी, लेकिन उसने इसे नजरअंदाज कर दिया और गाड़ी चलाता रहा। कुछ दूर जाने पर उसे सड़क के किनारे एक औरत दिखाई दी। उसने काले कपड़े पहने हुए थे और हाथ में एक छाता था। वह इशारे से विनय को रुकने के लिए कह रही थी। विनय ने अपनी गाड़ी धीमी की और उसे गाड़ी में बैठने का इशारा किया। औरत चुपचाप गाड़ी में बैठ गई और बगल की सीट पर बैठ गई। उसके चेहरे पर अजीब सा शांत भाव था। विनय ने कहा, आपको कहाँ जाना है? औरत ने हल्की आवाज में कहा, बस आगे छोड़ दीजिए, रास्ते में उतर जाऊंगी। विनय ने ज्यादा सवाल नहीं किए और गाड़ी चलाने लगा। थोड़ी देर बाद जब विनय ने शीशे में देखा तो उसे लगा कि पीछे की सीट पर भी कोई बैठा हुआ है। वह चौंका, क्योंकि उसने किसी को पीछे बैठने के लिए नहीं कहा था। उसने औरत से पूछा, पीछे कौन है? औरत ने ठंडी आवाज में कहा, वह मेरा बेटा है, वह हमेशा मेरे साथ रहता है। विनय का दिल तेजी से धड़कने लगा। उसने शीशे में ध्यान से देखा, लेकिन कुछ नहीं दिखाई दिया। उसका मन घबराने लगा, लेकिन उसने खुद को संभाला और गाड़ी चलाता रहा। कुछ ही देर में औरत ने कहा, यहां रोक दीजिए। विनय ने गाड़ी रोक दी। औरत ने दरवाजा खोला और बाहर निकल गई। लेकिन जैसे ही वह गाड़ी से बाहर निकली, विनय ने देखा कि उसके पैर जमीन पर नहीं थे, वह हवा में तैर रही थी। विनय का चेहरा सफेद पड़ गया। उसने तुरंत गाड़ी का दरवाजा बंद किया और तेजी से गाड़ी दौड़ा दी। विनय का दिल जोर जोर से धड़क रहा था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वह क्या देख रहा था। उसकी आंखों के सामने वही औरत का चेहरा घूम रहा था। कुछ दूर जाने के बाद उसने एक ढाबा देखा और गाड़ी रोक दी। वह ढाबे में घुसा और पानी पीने के लिए काउंटर पर गया। उसके चेहरे पर डर साफ झलक रहा था। ढाबे के मालिक ने पूछा, भाई साहब, सब ठीक है ना? आप बहुत घबराए हुए लग रहे हो। विनय ने पूरी बात बताई। ढाबे का मालिक यह सुनकर कुछ पल चुप रहा और फिर बोला, आप जिस रास्ते से आ रहे हो, वहां सालों पहले एक भयानक हादसा हुआ था। एक औरत और उसका बेटा वहां मारे गए थे। तब से लोग कहते हैं कि वे रात में रास्ते पर दिखाई देते हैं, लेकिन सुबह होने से पहले गायब हो जाते हैं।
विनय के पैर तले जमीन खिसक गई। उसके रोंगटे खड़े हो गए। उसने सोचा कि शायद वह सच में किसी आत्मा को देख चुका है। वह तुरंत ढाबे से बाहर निकला और गाड़ी में बैठकर तेजी से अपने घर की तरफ भागा। रास्ते में उसे लगातार वही औरत और उसका चेहरा याद आता रहा। वह जितनी तेज गाड़ी चलाता, उसके सामने वही चेहरा बार बार आता। अचानक गाड़ी के सामने एक जोरदार धमाका हुआ और गाड़ी रुक गई। विनय ने देखा कि उसकी गाड़ी के टायर में पंचर हो चुका था। उसने गाड़ी से उतरकर देखा, लेकिन उसे चारों तरफ कोई मदद नहीं दिखी। रात का अंधेरा और बारिश का शोर उसे और डराने लगे। वह गाड़ी में वापस बैठ गया और सोचने लगा कि अब क्या करे। तभी उसे गाड़ी के शीशे पर एक दस्तक सुनाई दी।
Oh my God.
उसने धीरे से शीशा नीचे किया और देखा कि वही औरत फिर से उसके सामने खड़ी थी। विनय की सांसें थम गईं। औरत ने कहा, मैंने कहा था ना, मेरा बेटा हमेशा मेरे साथ रहता है। विनय ने देखा कि औरत के पीछे एक परछाई खड़ी थी, वह एक बच्चे की परछाई थी। विनय ने तुरंत गाड़ी स्टार्ट करने की कोशिश की, लेकिन गाड़ी ने स्टार्ट होने से इनकार कर दिया। उसके सामने अंधेरा छा गया और अचानक सब कुछ शांत हो गया। अगली सुबह पुलिस को वह गाड़ी सड़क किनारे खड़ी मिली, लेकिन विनय का कोई अतापता नहीं था। उसके फोन और गाड़ी में कोई सुराग नहीं मिला कि वह कहाँ गया। लोग कहते हैं कि वह औरत और उसका बेटा उसे अपने साथ ले गए थे और अब वह भी उन लोगों में शामिल हो चुका है जो रात के अंधेरे में उस रास्ते पर भटकते हैं। आखिर क्या हुआ होगा विनय के साथ? कहीं वह भटकती हुई आत्मा विनय को अपने साथ ले गई या फिर विनय ने उसे आत्मा को लिफ्ट दी तो उसने उसकी मदद करने के लिए गाड़ी का टायर ठीक कर दिया? लेकिन सोचने वाली बात यह है, अगर उसे आत्मा ने विनय की मदद की तो विनय आखिर गया कहाँ? दोस्तों, आपको क्या लगता है विनय गया कहाँ? कहीं उस आत्मा ने विनय को खा लिया या फिर क्या हुआ होगा विनय के साथ? यह जानने के लिए आप लोग इस वीडियो को लाइक करने के बाद कमेंट में part 2 जरूर देना।